Hello student, this is Dr. Anil Arora, Department of Botany, Dungar College, B.Kanese. आज हम इस वीडियो में Red Data Book, लाल आंक्रों की पुस्तक के बारे में बात करेंगे. ये Red Data Book, ये लाल आंक्रों की पुस्तक क्या है? The Red Data Book is a public document. पहली बात तो ये कि एक ये आम जनता के लिए उपलब्द एक document है, एक ऐसी पुस्तक है जो सभी को उपलब्द है. ये आखिर ये बनाई क्यों गई पुस्तक? ये है पुस्तक जो है, लाल आंक्रों की पुस्तक जो है, इसमें rare species of plants, animals, fungi, as well as some local sub-species which are present in particular reason, उनको समलिप किया गया है. जो endangered हैं और rare हैं. अर्थात, संकट ग्रस्त और दुरलब जो पादपों की, जनतुओं की, फंजाई, कवक इत्यादी की, या कुछ विशेश चत्र में पाए जाने वाले जो जातियां होती हैं, उनका संकलन इस पुस्तक में किया गया है. यह पुस्तक क्यों बनाएगी, इसकी क्या, यह हमारी कैसे साहता करती है, रिसर्च में, स्टडी में, या किसी प्रोग्राम की मॉनिटरिंग के लिए, जब हम संकट ग्रस्त जाती हों और उनके आवास के बारे में जानना चाहते हैं, तो इस पुस्तक में यह सब संकलित किय गया है, और यह उधारन सहीत हमें आंकडे उपलब्द करवाती है, यह पुस्तक क्यों के बारे में भी आंकडे उपलब्द कराती है, जो बिलकुल विलुप्त होने की कगार पर है, इस पुस्तक का नाम रखा गया था, उसे इस खुस्तक का नाम रखा गया था ने विलूप्डगान वे हिलुच जुचेजञार्ए। जाना जाता है यह पुस्तक यह लाल आंक्रों की जो पुस्तक है यह रशिया में सब से पहले बनाई गई थी वहां के जीव विग्यांिकों उने 1961 1971 से लेकर के 1964 में संकट रस जातियों पर या ऐसी जातियां जो नस्ठ होने के कगार पर थी विलुप्त होने के कगार पर थी उनका विशेश अध्यन किया और उनके लिए एक लाल अंक्डों की पुस्तक का निर्मान किया तो इसलिए इस पुस्तक को इस बुक को रुशि International Union for Conservation of Nature Maintains the Red Data Book अब यह पुस्तक जो है वो IUCN यानि International Union for Conservation of Nature तो यह एक संस्ता है जो अब इस पुस्तक का संपूर्ण दाइट तो संभालती है उसकी देखपाल करती है उसमें जो डाटा जोडने हैं या हटाने हैं वो काम अब IUCN करती है IUCN की स्थापना 1948 में की गई थी और उसका जो मुख्यव देश्य था वो यह था कि पृत्वी पर उपलब्ध सभी जातियों की सूचना को एकत्रित करके उपलब्ध करवाना यह इस संस्ता के साथ जुड़ी हुई जो दूसरा आयोग था जिसे हम SSC Species Survival Commission के नाम से जानते है यानि इसे हम जाति जीविता आयोग के नाम से भी जानते हैं वो इसके साथ इस विशय पर सायोग भी करता है और काम भी करता है The IUCN Species Survival Commission SSC is a science-based network of more than 9,000 volunteer experts from almost every country of the world यह जो SSC है Species Survival Commission है इसमें पूरे विश्य के सभी देशों से लगभग 9,000 volunteer काम करते हैं जो free में अपने अपने क्षेत्रों से डाटा इकत्रित करके आंक्रे इकठे करके वो SSC को उपलब्द करवाते हैं और SSC उन आंक्रों को सून योजित करके IUCN को उपलब्द करवाता है उनके अधार पर IUCN लाल आंक्रों की पुस्तक या Red Data Book के अंदर आंक्रों का संकलन करता है All working together towards achieving the vision of a just world that values and conserve nature through positive action to reduce the loss of diversity of life on the earth ये 9000 volunteer जो सभी देशों से हैं पूरे विश्व से हैं आखिर ये काम क्यूं करते हैं उनका एक ही motive है उनका एक ही उदेशय है कि हम किसी तरिके से इस प्रित्वी पर बायो डाइवर्सिटी जैव विवित्ता को बचा लें और हम इस प्रकरती की जो वेल्यू है उसको समझें और इसे सनक्षित करने का कार्यक करें Working in close association with IOCN's Global Species Programme SSC major role is to provide information to IOCN on biodiversity conservation, the inherent value of species, their role in ecosystem, health and functioning, the provision of ecosystem services and their support to human livelihood. SSC का जो विश्वस्तर पर IOCN के साथ काम करती है वो क्या क्या काम करती है अगर एक एक करके हम देखें तो वह IOCN को जैविवित्ता के बारे में data उपलब्द करवाती है अंकड़े उपलब्द करवाती है उनके सनक्षन के बारे में क्या किया जाना है इसके बारे में बतात और ecosystem जो हमारा है उसका उसकी health और उसकी functioning कैसी चल रही है उस आवास के बारे में भी जानकारी उपलब्द करवाती है ecosystem services के बारे में भी यह सूचना उपलब्द करवाती है और यह किस परकार से मानव जीवन के लिए उपयोगी हो सकता है वो भी suggest करती है उसके बारे में भी IUC को बताती है this information is fed into the IUCN red list of threatened species of or red data book यह सारी जाटकारी IUCN की लाल आंकनों की पुस्तक में संकलित की जाती है the red data book contains the complete list of threatened species जो जातियां संकत में है उनकी पूरी list लाल आंकनों के पुस्तक या red data book के अंदर उपलब्द करवाई जाती है the main aim behind the documentation is to provide complete information for research and analysis of different species इसका मुख्य उदेश्य क्या है कि हम research में इसका उप्योग कर सके हम विभिन जातियों का जब analysis कर सकते हैं तो आपस में उनका comparison करने के लिए भी यह आंक्रे सहायता करते हैं the red data book contain color coded information sheets जो red data book है जो लाल आंक्रों की पुस्तक है उसमें रंगों के अधार पर information सूचना की sheets लगी होती है papers लगे होते हैं which are arranged according to the extinction risk of many species and subspecies जो जातियों के विलुप्त होने की कगार पर है या विलुप्त होने के कगार से कितना दूर हैं इस अधार पर पुस्तक के अंदर संकलित किये जाते हैं या उनको एक विशेश करम के अंदर रखा जाता है ब्लैक रिप्रेजेंट स्पीसिज विच आर कनफार्म टू बी एक्स्टिंट ये रंग क्या है जैसे काला रंग हमें बताता है कि ये जाती या उपजाती पुरंत्या विलुप्त हो सकती है अगर किसी जाती या उप जाती का वर्नन ब्लैक पेज के उपर किया गया है, ब्लैक शीट के उपर किया गया है, तो इसका आर्थ है कि वो जाती विलुप्त हो चुकी है. अगर लाल रंग है, तो वो जाती संकट ग्रस्त है, अमबर और दोज स्पीसिज वो स्टेटस इस कंसीडर टू भी वोलनरेबल, जो हम कहते हैं कि निला सा रंग होता है, उसमें अगर जातीयों को रखा गया है, तो वो जातीयां जो हैं, वो असुरक्षित हैं, वोलनरेबल है वाइट is assigned for species that are rare, विरल जातीयों के लिए, दुरबल जातीयों के लिए, वाइट शीट का प्रियुक्त किया जाता है, उनके ओपर उनका वर्नन लिखा जाता है, ग्रीन for species that were formerly endangered, but their number have started to recover, ग्रीन रंग की शीट उन जातीयों के लिए प्रियुक्त की जाती है, जो पहले संक जातीयों के लिए प्रियुक्त किया जाता है, जो अभी सपस्ट नहीं है, कि वो अर्स्राक्षित हैं, संकट गस्त हैं, या दुरलब हैं, तो इस परकार विबिन रंगों की शीट्स लगा करके लाल आंकनों की पुस्तक में जातीयों की के टेगरी यश्रेनी के बारे में ब सेटन जातीयों के बारे में, अर्थात जो संकट में है, नोर्थ सेटन जो संकट में नहीं है, अन्नोन जिन के बारे में अभी पता नहीं है, कि वो संकट गरस्त हैं, या कैसी हैं जातीयों, उनके बारे में हमें पता चलता है, इसके अलावा अगर हम देखें, तो लाल आंक या उनकी समस्टियां जो हैं वो दीरे-दीरे कम होने लगी, या उनका वित्रण जो है वो पृत्वी पड़ दीरे-दीरे कम होता गया, और जातियां विलुप्ट हो गई, वो जातियां अब दिखाई नहीं देती. यह मैंने यहाँ पर इस slide के अंदर हिंदी के अंदर शब्दों को बताया है जैसे extinct willopth होता है extinct in wild one willopth होती है critically endangered घोर संकट गरस्त को कहते हैं endangered संकट गरस्त को कहते हैं vulnerable असरक्षित को कहते हैं near threatened संकट निकट जातियों को कहा जाता है least concerned संकट मुक्त को कहा जाता है data deficient आंकडों का भाव को कहा जाता है और not evaluated अनाकलित अर्थार जिनके बारे में अभी data एकत्रित नहीं किये गए हैं अब हम बात करेंगे the IUCN red list categories and criteria अब हम लाल आंकडों की पुस्तक जो है या जो रेड लिस्ट है वो जो लाल सुची जो है उसके श्रेनियों और वो श्रेनिया कैसे बनाएगी क्या मान दंड थे उन माप डंडों के बारे में भी हम यहां पर देखेंगे the IUCN red list categories and criteria are intended to be an easily and widely understood system for classifying species at high risk of global extinction it divides species into nine categories IUCN जो रेड लिस्ट है जो लाल आंकडों की सुची जो है उसके अंदर विबिन श्रेनियों और उनके माप डंडों को बड़े सरल तरीके से बताया गया है और हम उनके अधार पर जो जातियां हैं उनको हम बांट सकते हैं उन जातियों को हम वर्गी करित कर सकते हैं जब से पहले उधारन लेते हैं extinct इसे EX द्वरादर शाया जाता है a taxon is extinct when there is no reasonable doubt that the last individual has died यह ऐसी जातियों के लिए प्रुक्त किया जाता है जब यह पक्का होता है कि वो जाती इस प्रित्वी से विलुप्त हो गई है उसका एक विस्दस से जिवित नहीं बचा है extinct in wild इसको EW से दर्शाया जाता है a taxon is extinct in the wild when it is known only to survive in cultivation, in captivity or as naturalized population well outside the past rain यह उन जातियों के लिए प्रुक्त किया जाता है जो वनों में जो पहले उपलब्द होती थी अब पुरुनत या नश्ट हो चुकी है अब इन्हें घरों में, गमलों में या किसी gardens के अंदर उध्यानों वित्यादी में उगाया जाता है ऐसी जातियों को extinct in wild इसको CR से दर्शाया जाता है a taxon is critically endangered when the best available evidence indicates that it meets any of the criteria A to E for critically endangered and it is therefore considered to be facing an extremely high risk of extinction in the wild ये उन जातियों के लिए प्रिक्षिया जाता है जिनका वनों से विलुप्त होने का खत्रा बना रहता है ऐसी जातियों के लिए कुछ मापदंड बनाए गए हैं ये मापदंड क्या है एक एक करके हम इनको देखते हैं Criteria for critically endangered Reduction in population size अगर जातियों की समिस्टी धीरे-धीरे कम हो रही है इनकी संख्या कम हो रही है और पिछले 10 सालों में ऐसी जातियों की जो समिस्टियां है वो 90 प्रतिशत से भी ज़्यादा कम हो चुकी है और उनका एक स्पस्ट जो है हमें आंक्डों की साहिता से पता है कि जातियों की जो जन संख्या है जो population है जो समिस्टी है वो 90 प्रतिशत से ज़्यादा खतम हो चुकी है दूसरी बात हम इसमें कह सकते हैं कि जाति जो है उसके समिस्टियों में 80 प्रतिशत की गिरावट है और वो पिछले तीन जनरेशन से तीन प्रीडियों से उनकी population में लगातार गिरावट होती जा रही है जो आप पिछले 10 सालों में उनमें यह गिरावट देखी गई है दूसरा क्राइटेरिया क्या है geographic range in the form of either B1 और B2 यानि हम यह कह सकते हैं कि वो पहले जाती जो थी दूर दूर तक वित्री थी लेकिन geographically बगोलिक रूप से अब वो जाती धीरे-दीरे क्या होती जा रही है सीमित होती जा रही है और वो 100 km स्क्वेड से भी कम एरिया के अंदर रह गई है या हम कह सकते हैं कि 10 km2 से भी कम एरिया के अंदर या किसी केवल एक स्थान पर इस आवासी एक शित्र के अंदर किसी एक स्थान पर अगर वो दिखाई देती है तो हम मान सकते हैं कि वो जाती critical endangered की श्रेनी में है इसमें c-point हम कह सकते हैं कि population size estimated to number fewer than 250 mature individual and an estimated continuing decline at least 25% within 3 years or one generation whichever is longer हम यह कह सकते हैं कि इन में से कि जो उनकी semester है उसमें जो mature individual जो व्यसक सदस्या है उनकी संख्या 250 से कम हो गई है और वो 25% से भी ज्यादा लगातार वो जो है वो कम हो रही है पिछले 3 सालों में या पिछली एक पीडी के अंदर इन में से जो भी आमें अधिक बताता है उसक के अधार पर हम जाती को critical endangered की श्रेणी में रख सकते हैं population size estimated to number fewer than 50 mature individuals या हम यह भी कह सकते हैं कि जाती की जन संख्या में या समस्टी के अंदर जाती के जो mature सदस्या है जो व्यसक जो सदस्या होते हैं उनकी संख्या जो है वो 50 से भी कम रह गई है इपॉइंट क्या कहता है इस criteria के अंदर इस मापदन के अंदर quantitative analysis showing that the probability of extinction in the wild is at least 50% within 10 years or 3 generation whichever is the longer हम यह देखते हैं कि या तो अगली तीन पीडियों के अंदर वो जाती 50% से भी ज्यादा विलूप्त हो जाएगी या अगले 10 सालों के अंदर वो जाती 50% से भी ज्यादा संख्या के अंदर विलूप्त ह जाएग इनवे से जो भी लंबा हो उसके अधार पर हम इस जाती को critical endangered में रख सकते हैं next point is endangered इसको EN से दर्शाय दाता है संकट ग्रस्ट वो जातियां होती है a taxon is endangered when the best available evidence indicate that it meets any of the criteria A to E for endangered हम संकट ग्रस्ट उनको मानते हैं जो A से E तक दिएगे मापदंडों पर खरे उतरते हैं इनके बारे में हमें first evidence जो सबूत जो हैं वो उपलब्द होते हैं कि ये जाती इन मापदंडों पर सही रूप से हमें आंकड़े उपलब्द करवाती है और ये जाती हैं जो संकट गर जाती हैं इनका बन्ने रूप से विलूप्त होने का चांस अधिक होता है अब क्या-क्राइटेरिया है एंडेंजट के लिए पहला तो वही reduction population size based of any of the following ये जो नीचे दिए गए हैं इनकी अधार पर हम यह कह सकते हैं कि उनकी समस्थी में जो समस्थी का size है अकार है उसमें रंतर गिरावट आती जा रही हो पिछले 10 सालों में 70% से भी कम हो गई हो समस्थी का size कम हो गया हो या हम कह सकते हैं कि वो धीरे-धीरे पिछले 10 सालों में 50 प्रतिशत से भी ज़्यादा सुमस्टी जो है वो उसका आकार जो है वो कम हो गया हो भी उसी तरह से कि जियोग्राफिकल रेंज कम हो गई हो या पहले दूर-दूर तक बगोलिक शित्रों में वित्रिश होती थी अब इस या एस्टिमित स्थानों पर है उपलब्ध होती है next हम कह सकते हैं c जो है population size estimated to number fewer than 2500 mature individuals and an estimated continued decline at least 20% within 5 years or two generations whichever is longer हम कह सकते हैं कि पिछले जो समस्टि इसकी उपलब ठी , उसमें केवल 6,000 व्यासक सोदस्या बचे हैं और पिछले पान सालों में समस्टि की अकार यह सोदस्यों की संक्या जो है 20% से भी जादा कम हो गयी है या पिछली दो पीडियों में इनकी संख्या नरंतर गिरती जा रही है तो पांचवी जो श्रेनी है पांचवी जो IUCN केटिगरी है उसे हम वुल्नरेबल कहते हैं इसे वीजु द्वारा दर्शाया जाता है हिंदी में इसे असुरक्षित श्रेनी कहा जाता है A taxon is vulnerable when the best available evidence indicates that it meets any of the criteria A to E for vulnerable and it is therefore considered to be facing a high risk of extinction in the wild जदी कोई taxon जदी कोई जाती अगर वो उसके बारे में ऐसा कोई A से लेकर E तक दिये गे मापदंड उन पे अगर वो खरी उतरती है तो हम कह सकते हैं कि ये जाती vulnerable है और वन्य रूप से ये विलुक्त होने की कगार पर है अर्थात यह जाती आज़ोरक्षित है vulnerable के criteria या मापदंड क्या है उन्हें हम एक-एक करके देखेंगे A पर है जैसे कि हम जानते हैं reduction in population size based on any of the following अगर इसकी समस्टी के आकार में कमी होती है वो भी कैसे number 1 या first हम देखेंगे reduction in population अगर 50 प्रतिशत या उससे भी जादा अगर population के अंदर समस्टी के आकार में कमी हो जाती है कब पिछले 10 सालों में या पिछली 3 पीडियों में तो अगर हम ऐसा देखते हैं तो हम उसे vulnerable की श्रेणी में रख सकते हैं दूसरा criteria या मापदन क्या है population के आकार से सम्बंदित उसमें हम देखते हैं कि समस्टी का आकार 30 प्रतिशत या इससे भी जादा पिछले 10 सालों में कम हो गया हो या पिछली 3 पीडियों से में लगातार इसकी समस्टी के आकार में कमी होती जा रही है तो हम ऐसे taxon को ऐसी जाती को हम vulnerable की श्रेणी के अंदर रख सकते हैं इसका अधार होता है population size अर्थास समस्टी का आकार इसके अलावा हम आगे देखते हैं B mapdand या B category क्या है geographic range in the form of either B1 और B2 यहां पर हम देखते हैं कि समस्टी जो है वो पहले कितने बगवरी शेतर में फैली हुई थी और अब उसकी स्थिति क्या है तो इसमें पहला point होता है extent of occurrence estimated to be less than 20,000 km2 and severely fragmented or known to exist at no more than 10 location यदी प्रजाती की समस्टी या प्रजाती की उपलब्दता 20,000 km2 से भी कम रह गई है अर्थात इससे भी कम ख्षेतर के अंदर वो उपलब्द है या वो इन ख्षेतरों में टुक्डों के रूप में fragments के रूप में पाई जाती है या जाती 10 स्थानों से 10 location या इससे भी कम स्थानों पर अगर उपलब्द है तो हम इसे vulnerable की श्रेणी में रख सकते हैं geographical range का जो दूसरा मापदण है उसमें क्या है area of occupancy estimated to be less than 2000 km square and estimates indicate severely fragmented or known to exist at no more than 10 locations यदि जाती 2000 km square से भी कम क्षितर के अंदर पाई जाती है और यह तुक्डों के रूप में हमें जगे जगे पर हमें स्थान स्थान पर हमें तुक्डों के रूप में मिलती है और 10 locations 10 स्थानों से भी कम स्थानों पर यह वो पलब्द है तो हम ऐसी परजाती को vulnerable श्रेणी के अंदर उसे रख सकते हैं C map done population size estimated to number fewer than 10,000 mature individuals जब व्यसक सदस्यों का किसी भी समिष्टी में किसी परजाती के व्यसक सदस्यों की संख्या 10,000 से कम हो जाती है और वो लगातार उनकी संख्या के अंदर कमी होती जा रही है पिछले 10 सालों में या पिछली 3 पीडियों में तो ऐसी परजाती को vulnerable की श्रीनी के अंदर रखा जा सकता है दी क्रैटेरिया क्या कहता है population size estimated to number fewer than 1000 mature individuals जदी किसी भी समस्टी या population में व्यसक सदस्यों की संख्या 1000 से कम हो जाए तो ऐसे जो सदस्यों हैं ऐसे जो individuals हैं ऐसी जो परजातियां हैं उन्हें हम vulnerable या असरक्षत की श् E criteria या E map done क्या कहता है quantitative analysis shows the probability of extinction in the wild is at least 10% within 100 years यह है E criteria कहता है कि जदी ऐसा अनुमान है कि अगले 100 सालों के अंदर यह है परजाती 10% से भी ज़्यादा वन्य रूप से क्या हो जाएगी extinct हो जाएगी वन्य रूप से इस प्रिक्वी पर से extinct हो जाएगी तो हम उसे vulnerable की श्रेणी में असरक्षत की श्रेणी में रख सकते हैं Near threatened यानि संकट के निकट या निकट संकट भी हम कह सकते हैं इसको कुछ लोग संकट निकट भी लिखते हैं A taxon is near threatened when it has been evaluated against the criteria but does not qualify for critically endangered or vulnerable but is close to qualifying for or is likely to be qualified for a threatened category in the near future Near threatened हम उन जातियों को कहते हैं उन जातियों को माना जाता है जिन में वो endangered होने के आज सुरक्षित होने के संकट गर्षत होने के या दुरलब होने के निकट होती है या निकट वविश्य में उनका इस किसी श्रेणी में आने का भै होता है उन्हें near threatened या संकट निकट की श्रेणी में रखा जाता है जब उपर वर्नन की गई जो श्रेणिया है उन में से जाती किसी में भी फिट नहीं बैठती तो हम उसको लीस्ट कंसर्ण कह देते हैं data deficient इसे DD से दर्शाया जाता है जब भी किसी जाती के बारे में पूरंत्या सही आंकड़े उपलब्द नहीं होते तो हम उसे data deficient की जिनके बारे में आंकड़े उपलब्द नहीं है अनुपलब्द आंकड़ों की श्रेणी में हम उसको रख सकते not evaluated इसको एनी से दर्शाया आते हैं यह उन जातियों के लिए प्रयक्त किया जाता है जिनके बारे में अभी आंकड़े एकत्रित करने बाकी है जिनके बारे में अभी study करना बाकी है जिनको अभी अध्यन नहीं किया गया है लाल आंकड़ों की पुस्तक या red data book जो है उसके advantages क्या है उसके lab क्या है यह करके उनको देखते हैं इट helps in identifying all animals, birds and other species about their conservation status यह हमें सभी जातियों के सरक्षन के बारे में या उनके सरक्षन की स्थिती के बारे में आंकड़े उपलब करवाती है जानकारी उपलब करवाती है the data available in book can be used to evaluate the taxa at the global level इसके अंदर जितने भी आंकड़े हैं उनको हम विश्वस्तर पर प्रियुक्त कर सकते हैं with the help of this book we can estimate the risk of taxa become globally extinct हम इस पुस्तक में उपलब आंकड़ों के धार पर किसी भी जाती में जाती के बारे में हैं जान सकते हैं कि निकट वविश्य में वो विश्वस्तर पर विलुक्त हो जाएगी या नहीं होगी provides a framework for guidelines for implementing protective measures for endangered species यह हमें उस बारे में भी आंकड़े उपलब्द करवाती है कि निकट वविश्य में इन जातीयों को हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं उसके लिए guidelines भी उपलब्द करवाती है disadvantage of the red data book red data book के disadvantage क्या है the information available in the red data book is incomplete red data यलाल आंकड़ों के पुस्तक में जो जानकारी दी गई है वो incomplete है many species both extinct and extent are not updated in the book इस पुस्तक में जो जातियां विलुप्त हो गई है या हम यह कह सकते हैं कि जो जातियां वापिस दिरे दिरे एक श्रेणी से दूसरी श्रेणी के अंदर प्रवेश कर रही है उनके बारे में हमें सही जानकारी उपलब्द नहीं करवाती the source of books data has been speculated and has been mired in controversy इस पुस्तक के अंदर उपलब्द आंक्रे जो हैं उन पर विवाद अक्सर बना रहता है this book maintains the complete record of all animals, plants, other species but it has no information about the microbes इस पुस्तक के अंदर सभी पादपों, जन्तूं, इत्यादी के बारे में जानकारी दी गई है लेकिन सुक्षम जीवियों के बारे में कोई जानकारी उपलब्द नहीं करवाई गई है thank you so much